सब्सक्राइब कीजिए इन क्रिप्टोनेटर चैनल को और बल आइकन को दपाईए तो मोस्ट होट टॉपिक क्रिप्टोगरंसी के बारे में जानने के लिए अगर आप मुझे पॉलो पुराने फॉलो करते हैं तो आपको शायद ये पता ही होका कि कल बीटीसी बेरिश था इसी तरीके से में टी technical analysis और coins की video लाता रहता हूं cryptocurrency की तो चैनल को subscribe करना और telegram channel को join करना बिल्कुल भी न गूलेगा link आपको telegram channel को description मिल जाएगा दोस्तों मेरा नाम है अमरपीट सिंग आप देख रहे हैं Indian crypto net let's get into the video दोस्तों यहां पर देख सकते हैं मैंने एक retracement Fibonacci retracement लगाया है नीजी से ऊपर की तरफ तो यहां पर आप देख सकते हैं यहां से यह वाला एक pump आया था उसके अंदर 1100 गया था लेकिन जो अगला pump आया था वह बिल्कुल आपको 618 के उपर 618 का Fib range होता है Fib level होता है वहां से आपको dump देखने को मिला यह चीज मैंने अपने पहले भी किसी वीडियो में बताई हुई है कि हमें मतलब जब भी pump आता है तो हमें जो retracement वापस देखने को मिलती है जो reversal वापस देखने को मिलता है अगले pump में तो वह हमें 618 पर देखने को मिलता है तो यह चीज मैंने पहले भी अपने इसी चैनल में बताई हुई है तो वही ना आप follow करेंगे तो बात है सब्सक्राइब करेंगे चैनल को तो बात है तो यही बोलता हूँ कि मैं सब्सक्राइब कर लीजी चैनल को ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले देखने को मिल सकें तो यहां पर भी आप देख सकते हैं 618 बिल्कुल एक क्रिटिकल रही है और बिल्कुल उसको ट सब्सक्राइब करें तो यह दो पर में बात किया अब हम करेंगे तीसरे और चोथे लास्ट तीथरे और चोथे पंकी जो कि एक कल हुआ और एक कुछ दो हफते पहले ही खतम हुआ था तो अब उन तोनों की बात करें तो आपको मैंने यहां पर पिछले वाली अपने तो यहां पर देख सकते हैं अगर मैं यहां से फिबरेंच लगाऊ तो आपको यहां पर 61.8 का बिल्कुल एक रिजिस्टेंस देखने को मिलेगा जहांसे पापस हमें डम देखने को मिला बट यहां पर अब इस पार थोड़ा सा ट्वेस्ट आया है अगर मैं आपको बताओ इस पार क्या ट्विस्ट आया तो आपको पता लगेगा कि क्या यहां पर आपको उल्टा कुछ करने की जरूरत पढ़नी थी आप यहां पर मैंने देखा कि मैंने 5800 चो की लो अलो अलो था अपना जून के आसपास का जो बहुत बना था 6100 पर वहां से मैंने फेब लेवल नीचे से उपर तक यह उपर से नीचे तक वह क्यों लगती है नीचे से उपर तक इसलिए लगती है कि हमें देखना होता है कि जो हमारा पंप हुआ है वह कितना जादा नीचे तक आ सकता है मतलब अगर वेव के बारे में बात की जाए तो हम यह इस तरीके से देख सकते है क फिर इस तरीके से 5th wave फिर यहां से देखेंगे आप 68 पे थोड़ा सा वो किया फिर उसके पाद डंप आ गया था क्योंकि ETF वाला कुछ 1,2 फिर यहां से तीसरी फिर फिर आगे 4 और 5 भी जब ऐसे करके बनती है 1,2 यहीं कहीं बीच में और 3 फिर ऐसे बनती है जो कि 3 हमेशा बड़ी होती है वन और फॉर और 5 आगे ऊपर तो जो फाइव इन पर इन पर इन में बन ती है भिशे से वन तू 3 4 फाइव तो वही सीन होजाता है इससे तरीके से ज्मकार ना सकते तो फिमन्हाची यसे पतलब काफी अच्छा माना जाता concept ये एक तऌरीकों हाग गाँ वां यहां पर हम देखिया हमने की कितना जादा ड 처by यहां पर देख रहे हैं कि कितना जादा ड bapt descobre세요 थोड़ा सी एक फिंपनाची कभी आपको इक उत्योरियल से में जाएगा हम यह फे देख रहे हैं कि कितना जादा डप हो गा par अगर यहां से हम देखें, तो अगर यहां से हम देखें, हम अगर Fibonacci रेंच यहां से लगाए है, बिल्कुल इधर तक हम यहां पर देखने को मिलेगा, कि 618 तो टच किया ही नहीं, 618 तो यहां पे आ है, अगर मैं इसको चेंज करूँ, पकड़ जाँ, पकड़ ले, अगर मै यहां पर लेकि आओं तो आपको देखेगे के 658 तो यहां पे दो भार तो गलता जो यह पोनालों गीन तो यहां पको गार लिकिन région दो मीन दो डो दिनों में कोछ बोट ज्यादा नीचे गिरिया उसके अंदर कि यहां पर लगेगा इसके अंदर आपने देख था आपने कि एकदम आपको दंप देखने को मिला तो हम यहां पर देख सकते हैं कि अब वापस यहां से जो रिट्रेस होगा retrace मतलब यह नहीं होता कि retrace ऊपर जाएगा यह नीचे जाएगा retrace होता है अगर आपका मतलब pump चल रहा है तो वो कितना dump होगा आप उसको predict करने की कोशिश करते हैं और अगर आपका dump चल रहा है वो कितना pump होगा अब उस चीज़ को predict करने की कोशिश करते हैं तो यहां पर भी वही हुआ है हम यहां पर एकदम डंप हुआ मैं यहां पर अगर रिवर्सल हुआ हम देख सकते थे कि कितना पंप हो सकता है और एक बारे डंप होने के बाद जब पंप हुआ तो आप देख सकते हैं विल्कुल 61.8 61.8, 61.8, यह देखिए, यहां पर आपको देखने को मिला कि 61.8 पर डंप हो और यहां पर होवर करना शुरू हो गया, तो यह वन डे का था, एक नॉर्मल सी चीज थी, फिब लेवल के उपर सपोर्ट एंड रिजिस्टेंस, यह मैंने आपको पूरा इतना टाइम इसे लिए ल देखिए है, तो दोस्तों इब 수ल, अगर संपली बोलओ, और तो कभी भी एक जुए है चैığın चुच्छल र्यम जてकादा ने होई अटाब ₹च्छल देखने को लेहां होई जो कि बिलकुल कि पर पके, बासे निवस्टेए होई, माद करूदल के अचरा बार इसरे लिवल ठीक है अगर यहां से हम वापस देखते हैं और यहां पे जाता है six one eight को टच करता है तो दोस्तों जो next चीज होती है वो अगेंडम जो यह हमें देखने को मिला है और वो इस से बड़ा होता है और अगर हम बात कराएं तो इसने अभी तक high or low ही बनाया यह देखिए अगर मैं हमें बतां है, हाईर लो बट यहां से लोर हाय, लोर हाय, ₳ यहां पहें देखने तो झाल सकते हैं रेचुर्ण्ट आप देखने को मिल रहा अगर यहां पहें बात करें तो आपको अगर पता नहीं है 1608 को यहां पहें बता है यहां से बिल्कुल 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 यहां से बिल्कु या अगर retest हो तो बाद में क्या होता है तो बट मैंने अपनी सारी positions अभी close कर रहे रखी है एक BCH की long position को ली है जो आपको भी थी हुई है मैंने और कोई भी तरीके की किसी भी चरीकी की position नहीं है तो हम यहां पर देखें आगे हमें इस समय तो लग यह simple और simple price section के उपर मैं बात कर रहा हूं आगे हम देखें तो यहां पर हमें लग रहा है कि BTC अभी और गिर सप्ता है बात रहें कि 5800 और 5900 वाली support के उपर की कि वो support के उपर कैसे react कर तो और जैसा कि मैंने आपको पहले बताया है अगर अगर किसे support को बार-बार टच किया जाए यहां बार-बार उस support के उपर हवर किया जाए most likely वो support टूटती है तो दोस्तों हमें देखना होगा कि क्या वो support के उपर price section हमें देखने को मिलेगा और बात रही अगर मैं इस descending triangle की बात करूँ तो आपको यहां पर कोई भी किसी भी तरीके का trend reversal देखने को नहीं मिल रहा है अभी इस समय तो कोई bull run की बात करें तो भाई बिलकुल बेफकुफी वाली बात है बुलरन अभी कोई कोई बुलरन नहीं दिख रहा ऐसे रोज रोज बुलरन नहीं आते हैं वो 2017 का जो बुलरन था वो एक different चीज थी और अभी जो चल रहा है वो एक different चीज है पिछली बार ही 2013 में हुआ था ऐसा नहीं होता है कि वो हर साल हो और जो लोग बार बार बुलरन आएगा यूट्यूब वीडियो बनाते हैं जो कि बिल्कुल इस तरीके से हमें देखने को मिल रहा है तो दोस्तों हमारा जो critical point आएगा वो आएगा ट्वेंटी टू 16 टू मतलब October के ending में तो मैं आपसे बात करूं कि पूरे October तर जाएगा बिल्ट के ending नहीं ऐसा नहीं होता है पहले ही मतलब काफी पहले ही यह यह रेंज़ हो चाहेगी यह रेंज के अंदर हमें देखने को मिल जाएगा कुछ ना कुछ यह रेंज जो है तो हम यह वाली हैं तो इसके अंदर हमें, तो दोस्तों अगर यहां से नीचे गया तो आपको मैं एक चीज बता दूँ, एक नॉर्मल सी बात कह दूँ, आप उनको वेल्स भी कह सकते हो, आप उनको इंस्टिउशन भी कह सकते हो, कि यह जो एरिया रहेगा न, यह वाला, 5000 और इतना एरिया, इस कि अंदर काफी ज़्यादा लिक्विडिटी देखने को मिलेगी वेल्स को, क्योंकि सेलिंग पॉवर काफी ज़्यादा रहेगी, तो यहां पर एक्यूमलेशन काफी ज़्यादा हो सकती है, इस रीजन में, तो हो सकता है, कि इंस्टिउशन चाहे कि यहां पर डंप हो, और फिर वापस बात में वह पंकरे, ऐसे मैं इंस्टिटुशन के दिमाग से कह रहा हूं, यहां पर दोस्तों मैं आपको सही बताओं सबसे ज़्यादा इंस्टिउशन इस समें जो ट्रीट कर रहा है, वो कर रहा है, और बात रहें वहां पे शॉट्स पहले ही जादा है, और का तरीके से रिटेस्ट हमें देखने को मिला ये पंप हुआ ये डंप हुआ उसके बाद रिटेस्ट वापस से 6,000 जाने का रहेगा और अगर यहां पर आता तो यहां पर काफी जादा लेकुरिटी वेल्स को यहां पर मिल सकती है और वहां पर यहां पर रिटेल इंवेस्टर है क्यों सोचे है कि दोस्तों वह इस रेंज के अंदर जो अगर मैं रेंज बनाओं तो वह इस रेंज के अंदर काफी देर से अटके हुआ है इस वाली रेंज के अंदर काफी देर से अटक चुके हैं और अगर वह इस रेंज को भी तूटता हुआ देहे वें जो मतलब वेट कर रहे हैं इस triangle को break करेगा और यह गर नीचे प्रेक नहीं करता उपर नहीं करता और नीचे प्राइस कम हो जाता है अगर इसका यहां पर प्राइस कम हो जाता तो पता क्या होगा तो जिन लोगों को मतलब पैसा कमाने आएंगे जो सिर्फ और जो लोग न मतलब capitalization हो जाती है फिर नया cycle शुरू होता है इस पूरे मतलब इस area के अंदर आप सोच भी नहीं सकते कितनी ज्यादा volatility रहेगी और कितनी ज्यादा आपको यहां पर वह देखने को मिलेगा liquidity देखने को मिलेगी जो की सिर्फ और सिरफ वेल्स की accumulation यह accumulation zone बन जाएगा फिर ज यह थे ना bitcoin तब की बात कर रहा हूं तो वह scene आजाता है यहां पर तो यह चीज है यहां पर इस breakout को देखना बहुत ज़रूरी है आप जैसे देख सकते हैं यहां पर volume comes, decrease, decrease होई जारी है और पिछली week की volume बताओं तो यह खुल गया अपने week का chart अब week के चार्ट के बात करें तो आपको यहां पर क्या देखने को मिलेगा आपको मैं बताता हूं अगर मैं इस चीज को जो कि हमें disturb कर रहा है पिछ में इसको side पर करें इसको भी side पर करें तो हमें यहां पर क्या देखने को मिलेगा हम यहां पर देखेंगे भाईयों क्या volume यहां पर यह देखिए आप volume आप यह volume देख सकते हैं, आपको अगर यहाँ पर volume देख रही होगी, तो यहाँ पर आपको पसले लेगा, कि यह all time low volume है, जब से आपको bullrun देखने को मिला, last time इतनी volume जो थी, around बात करो, तो यहाँ पर थी, जो की था, December 2016, और उसके पाद जो volume आई है, यहाँ पर, even कि जो bitmax है bitmax पे भी, पिछले तीन, चार दिनों की, मितलब जो volume चल रही है, वो all time low चल रही है, 2016 से, तो यहीं पर आपको पता लग सकता है, कि कोई breakout तो होना ही है, और मैंने जैसा कि आपको पहले बताया, कि ज़रूरी नहीं है, पूरे end तक जाके, जो कि around October, November के बीच में, वहाँ ज सकता है, और एक और बाद आपको मैं कह दूँ, कि आपको यह नहीं देखना होता, कि bearish BTC, bullish BTC, जी नहीं, आपको bull run का wait करने की, और bear run का wait करने की, जरूरत नहीं होती है, मैंने यह अपने telegram पे भी, पोल्स दा लेती है, आप telegram जोईन कर लीचे, उसके अदर काफी साथ है important aspect के बारे में भी बात करता रहता हूँ, उसके अंदर मैंने बताया था, कि आपको सिर्फ और सिर्फ यह देखना है, कि market कैसी चल रही है, और उस तरीके से अपने आपको react करना है, आपको जरूरत नहीं है, यह ऊपर जा रही है, bullish bullish चाहिए, आपको bearish चाहिए, ऐसा कुछ नहीं है, कि सरफ reaction सही होना चाहिए, अगर आपका reaction सही है, आप काफी अच्छे तरीके से earning कर पाओगे, बाकी दोस्तों, BTC के बारे में बस यही है, मेरे पास बताने के लिए अगली वीडियो में मैं बात करूँगा, रिपल के बारे में, actually यह वीडियो एक दिन पहले मैं यह आदी एक दिन बात बनी है, मैं जब वीडियो बनाना था, उससे में रिपल शूट अप कर गया, और में रिपल की पोजिशन में था, तो वो पोजिशन हैंडेल करने थी, इस वएसे में लेट हो गया, दोस्तों, यह वीडियो कल ही मिल जाने थी, sorry दोस्तों, दोस्तों, आपको वीडियो पसंद आए, होगर आपको वीडियो पसंद आए, तो लाइक, शेर और सब्सक्राइब चानल को करना बिलकुल भी मत कीचे, बूलिएगा, और कमेंट करके नीचे ज़रूर बताएएगा, कि आपको एक्सपरियेंस कैसा लगा, हमारी वीडियो को देखके, This is Amarpeet Singh, aka Indian CryptoFT, is signing off. Thank you very much for watching.